नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं next9spiritual। मैं हूं आकाश। next9spiritual की स्पेशल रिपोर्ट में आज हम बात करेंगे vastu shastra के अनुसार हमारे घर में बाथरूम का क्या-क्या महत्व होता है और बाथरूम को किस तरीके से हमें रखना चाहिए, या फिर कुछ ऐसी गलतियां हैं जो हम अमूमन अपनी ज़िंदगी में कर देते हैं लेकिन हमें इस बात का अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं होता है कि हम अपने जीवन में किन-किन चीज़ों को गलतियां करने के बाद परेशानी का सामना उठा रहे हैं। तो आज हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में यही समझाएंगे कि आखिर बाथरूम से जुड़ी वो कौन-कौन सी बातें हैं जिनको अगर आप ध्यान में रखते हैं या फिर कुछ ऐसी गलतियां बिल्कुल नहीं करते हैं जिसके बाद आपको लाभ ज़रूर होगा, या फिर आप भी अगर ये गलतियां अपने बाथरूम से जुड़ी हुई कर रहे हैं तो आज से ही सावधान हो जाइए, क्योंकि ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा घातक भी साबित हो सकती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपको बता दें, बाथरूम को गंदा छोड़ने की आदत बहुत ज़्यादा लोगों में होती है, लेकिन ये आदत दुर्भाग्य बढ़ाने वाली है। इसकी वजह से चंद्र और राहु केतु के दोष काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मान्यता यह है जिसके ऊपर राहु केतु के दोष बढ़ते हैं उसके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना उसको करना पड़ जाता है। इसलिए इन सब चीज़ों का, इन सब बातों का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। वहीं पानी का कारक चंद्र है और बाथरूम जल तत्व से संबंधित होता है। बाथरूम में पानी का आवय यानी कि बहुत ज़्यादा आपको पानी नहीं बहाना है, इससे आपकी कुंडली में हुए चंद्र काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, जिसके बाद आपको अपने व्यापार में, कारोबार में, नौकरी में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। इसलिए आपको इस चीज़ का भी विशेष ख्याल रखना है। वहीं भूलकर भी आपको अपने बाथरूम में गंदगी नहीं रखनी है। बाथरूम में गंदगी होने पर राहु केतु आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान कर देंगे। जी हाँ, राहु केतु की दिक्कत से आपकी निजी ज़िंदगी में नकारात्मकता काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिसके बाद आप अपने जीवन में बहुत ज़्यादा तरक्की करके कामयाबी की ओर बिल्कुल भी नहीं जा पाएंगे। वहीं बाथरूम की गंदगी की वजह से वास्तु दोष भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है, यानी कि घर से संबंधित आर्थिक स्थिति से देखा जाए तो परेशानी ज़्यादा होती है और दिक्कत का सामना भी करना पड़ता है। और सबसे ख़ास बात आपको बता दें कि बाथरूम में आपको ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं बहा-, बहाना, बहाना है, वरना ये नकारात्मकता की ओर आपको बढ़ावा देता है, इससे आपको दिक्कत ज़रूर होगी। हमेशा याद रखें कि बाथरूम में नीली बाल्टी का प्रयोग करें तो काफ़ी ज़्यादा शुभ होगा। वहीं नहाने के बाद अगर बाल्टी में आप थोड़ा सा पानी छोड़ देंगे तो ये भी कहीं ना कहीं आपकी शुभ फल का प्रतीक माना जाता है। तो इन सब बातों पर, इन सब चीज़ों पर अगर आप विशेष तौर पर ध्यान देते हैं तो आपके लिए कहीं ना कहीं फायदेमंद साबित ज़रूर होगा। तो आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं किसी अन्य जानकारी के साथ, किसी अन्य मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए, बने रहिए next9spiritual के साथ। और हाँ, हमारे चैनल next9spiritual को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।